दोस्तों, ये खबर तो आप अच्छी तरीके से जानते हो कि इन दिनों किंग खान अपनी आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि Pathan के शूट में काफी व्यस्त है, जिसकी शूटिंग इन दिनों मुंबई में बहुत ही जोरों शोरों से चल रही है। और भाई मुंबई से ही इस फिल्म को लेकर ऐसी ऐसी खबर सामने आ रही है जिसको सुनने के बाद हम ये कह सकते हैं कि भाई Pathan को बहुत जल्दी ही कंप्लीट करना चाहती है यशराज फिल्म्स। तो दोस्तों क्या है ये खबर, चलिए मैं आपको बताता हूं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लेकर आया हूं और एक खास रिपोर्ट जो कि जुड़ी हुई है बॉलीवुड के रोमांस के असली बादशाह यानी कि किंग खान Shahrukh Khan की आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि Pathan से। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया भैया कि इन दिनों Pathan की शूटिंग मुंबई में बहुत ही जोरों शोरों से चल रही है और भाई इस फिल्म को लेकर यह खबर भी हम लोगों के सामने आ चुकी है कि भैया Pathan के टीम के साथ जुड़ चुके हैं Salman Khan, यानी कि Salman Khan इस फिल्म में कैमियो वाला किरदार निभाने वाले और इसकी शूटिंग कल से चालू हो चुकी है। और भाई आज Pathan को लेकर एक और बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि भैया इस फिल्म के एक सीन को फिल्माने के लिए अफ्रीका का मार्केट यानी कि अफ्रीका का आर्म मार्केट बनाया गया है फिल्म सिटी में। इस फिल्म को लेकर ये खबर तो हम लोगों ने आपको बताई है कि भैया इस फिल्म में Shahrukh Khan एक रॉ एजेंट के किरदार में नजर आएंगे और भाई उनके इस फिल्म का सीन अफ्रीका के एक आर्म मार्केट में भी फिल्माया जाना था, जहां पर हथियारों के बीच में पैडलर्स के साथ में फाइट करते नजर आएंगे Shahrukh Khan. और भैया इसके लिए फिल्म सिटी में इस सीन के लिए अफ्रीका का मार्केट क्रिएट किया गया है, जिसकी शूटिंग आज से चालू हो चुकी है। तो दोस्तों ऐसा तो होना ही था, इन दिनों जिस तरीके से फिर से एक बार कोरोना के केसेस बढ़ने लगे हैं उसके बाद से ही ये बातें बताई जा रही थी कि भैया बहुत कम ही शेड्यूल अब इस फिल्म का आउटडोर में होगा, यानी भैया इस फिल्म का आउटडोर का बहुत सारा सीन भैया ड्यूब के माध्यम से फिल्मा लिया गया था और उसका एक्शन सीक्वेंस जो है इन दिनों काफी तेजी से कंप्लीट किया जा रहा है यश राज के स्टूडियो में। आज ये खबर निकल के आई है कि अफ्रीका के आर्म मार्केट को भी मुंबई में ही क्रिएट किया जा रहा था। दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि भाई जिस तरीके से Pathan के काम को इन दिनों Shahrukh Khan कंप्लीट कर रहे हैं उसको देखने के बाद आपको क्या लगता है ये फिल्म 2022 में जब सिनेमाघर में आएगी तो भैया कितना धमाल मचाएगी। बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल ViralNewsJunction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे नए अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।